एक समय की बात है एक गाउं में राजु नाम का एक आदमी रहता था वो बहुत गरेब था उसके पास रहने के लिए कोई जगा नहीं थी इसलिए वो एक पेड के नीचे रहा करता था और उसी पेड का फल खाकर अपना जीवन बिताया करता था एक दिन एक लकड़ारा वहां आया और उस पेड को काटने की तयारी करने लगा ये देख राजु उस लकड़ारे के पास कया और विनिती करने लगा कि वो इस पेड को ना काटे लेकिन लकड़ारा नहीं माना तब राजु ने आसपास की लोगों को इकठा कर लिया और बोला देखो भाईया ये लकड़ारा इस पेड़ को काट रहा है ये देख एक आदमी बोला नहीं नहीं हम तुम्हें ये पेड़ नहीं काटने देंगे हमारे गाओं का सबसे पुराना पेड़ है ये तब ये दूसरा आदमी बोला हाँ हाँ हम इसे ये पेड नहीं काटने देंगे ये पेड बहुत महत्वरकता है हमारे लिए ये सब देख लगढ़ारे ने हार मान ली और पेड काटने का खयाल छोड़ दिया और वहां से चला गया पेड ये सब देख और सुन रहा था कुछ समय बाद जब सब लोग वहां से चले गए राजु को अपना नाम पुकारने की आवाज सुनाई दी जब उसने इधर उधर देखा तो कोई नजर नहीं आया गौड से सुनने पर उसने देखा वो आवाज पेड से आ रही थी तभी पेड बोला तुमने मेरी रक्षा की है मैं जानता हूँ कि तुम बहुत खरीब हो इसलिए मैं तुम्हारी मदद करना चाहता हूँ मेरी बात को ध्यान से सुनना रोज तुम मेरे शाखाओं से खाने के लिए एक फल तोड़ना और खाते समय एक इच्छा मांगना तुम जो मांगोगे तुम्हें जरूर मिलेगा पर ये याद रखना कि तुम्हें एक दिन में सर्फ एक ही फल तोड़ना है और उससे एक ही इच्छा मांगनी है राजू बहुत खुश हुआ और उसने पेड के कहे अनुसार एक फल तोड़ा इच्छा मांगी तभी उसके सामने बहुत सारा खाना आ गया अब ये सिलसला यूही चलता रहा और राजू रोज फल तोड़ता और इच्छा मांगता थोड़े ही समय में उसकी हालत ठीक हो गई उसका खुद का घर था और किसी चीज की कमी नहीं रही एक दिन राजू ने सोचा कि अगर वो रोज एक फल तोड़ने की जगा एक दिन में सारे फल तोड़ ले तो उसकी सारी इच्छाएं एक ही दिन में पूरी हो जाएंगी उसने एक एक कर फल तोड़ना शुरू किया और खाते खाते इच्छाँ मांगने लगा पर उसने जो भी सोचा उसकी एक भी इच्छाँ पूरी नहीं हुई वो बहुत निराश हुआ और उस पेड को कोसने लगा और बहुत बुरा भला बोला मैंने तुम्हे कटने से बचाया और तुमने मुझे धोका दिया इतना विश्वास किया था तुम पर अब मैं तुम्हें कभी माफ नहीं करूंगा तब ही पेड ने राजु को याद दिलाते हुए कहा मैंने उसी दिन तुमसे कहा था कि तुम्हें एक दिन में सिर्फ एक ही फल तोड़ना है पर तुम्हारा लालच इतना बढ़ गया कि तुम मेरी कही बात को भूल गए और अब मुझे बुरा भला बोल रहे हो जो हुआ वो तुम्हारे लालच का ही फल है राजु को पेड की कही ये बात याद आ गई और उसे बहुत पच्चतावा हुआ इससे हमें शिक्षा मिलती है कि लालच इनसान का सबसे बड़ा दुश्मन होता है इसलिए इनसान को कभी लालच नहीं करना चाहिए और जो भी उसे मिल रहा है उसी में खुश रहना चाहिए